अब समझो, Krishna को इतने ऑब्जेक्शन है, लेकिन मैं आपको शॉर्ट में समझा रहा हूं। कुछ कुछ मेजर ऑब्जेक्शन जो Krishna को थे, और आप कल्पना करो उस व्यक्ति की। अर्जुन तो ठक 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 कह रहा है और उसके कहने के साथ ही वो समझ रहे हैं कि पूरी बात क्या है। एक सेकंड को कुछ भी नहीं, बड़े मुस्कुरा रहे हैं कि अरे, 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 ये क्या हो रहा, और गिरा और गिरा, अरे पागल हो गया, अरे तो खत्म हो गया। मुस्कुरा रहे हैं। क्या चेतना होगी Krishna की, कमाल है। अब समझो अर्जुन दूसरी बात क्या कह रहा है, Krishna का ऑब्जेक्शन क्या है, जरा समझना, बड़े ध्यान से समझना, बड़े गहरे ऑब्जेक्शन है। समझो आप, यहां पर शराब की बोतल पड़ी है, बरोबर है भाई, चित्र में पड़ी है, हाँ नहीं तो दो तीन जने दौड़ के आ जाए, कहां पड़ी है, कहीं नहीं पड़ी है अभी। अब खूब शराब पी पी के पी पी के पी पी के किसी का लीवर खराब हो गया। अभी यहां पे लीवर है, बरोबर है, ठीक है ना। अब शराबी बोले कि मुझे बोतल से दूर ले चलो, मेरे सामने से बोतल हटा दो, मुझे ज्ञान हो गया है, बोतल फसाद की जड़ है। गड़बड़ हो गई। अर्जुन यही कह रहा है, मुझे युद्ध के मैदान से ले चलो, मुझे तीर उठाना नहीं, मुझे ये जगह पसंद नहीं, मुझे उठा के संन्यास में डाल दो, मैं अन्न का दाना खाऊंगा, मेरे सामने से शराब हटा दो, थक गया हूं अब। अरे मेरे भाई, तू थक गया, तू मर गया, तेरे शास्त्र क्या कहते हैं, तू बोतल सामने से हटा देगा, बोतल से भग जाएगा। समझ लेना, यही शिक्षाएं आपको दी जा रही है और यही मूर्खताएं कर रहे हैं। मुझे आश्चर्य होता है। Krishna कह रहे मेरे भाई बोतल का कसूर क्या है, वो तो बाहर पड़ी हुई है यहाँ पे, है ना, कसूर क्या है? problem ये है कि तेरा लीवर खराब हो गया है, हैं? अब तू यहां से भागेगा, भाग जा, तो कौन सा लीवर लेके जाएगा? <laughs> कौन सा लीवर लेके जाएगा? वही बिगड़ा हुआ है ना, करप्ट लीवर लेके जाएगा। तो तू बोतल की चर्चा क्यों कर रहा है? problem लीवर की है। समझ में आई बात कि नहीं आई? हाँ, अब यहां पे भी सब जने ज्ञान देते हैं, घर में परेशानी है, हिमालय आ जा। <laughs> अब पर हिमालय भी लीवर तो वो हो ही जाएगा ना यार। तू विपासना में आ जा, तू संन्यास ले ले, यही कह रहा ना, तू मंदिर आ जा। अरे पर लीवर का क्या? <laughs> वो बोलते ही नहीं कोई। अब लीवर में क्या है, अर्जुन के लीवर में क्या है समझो। Krishna परम ज्ञानी है और मैं आपको आसानी से समझा रहा हूं कि problem लीवर का है। बात करते हो बोतल से दूर जाने की, अरे बोतल पीनी हो तो पीना, मत पीनी हो तो मत पी। मैंने दुनिया की कोई शराब की ऐसी बोतल नहीं देखी जो आके मुंह में घुस जाती हो। हैं? अब बोतल से दूर ले चलो, और तू अपने लीवर की बात कर, लीवर ठीक कर, बोतल फिर पी लेना। इलाज लीवर का करना पड़ेगा, नहीं तो सिरोसिस और ढी। तो Krishna कहने की मुझे ऑब्जेक्शन है, तू ये सब बातें मत कर, हिंसा है, भाई मरेंगे, दादे मरेंगे, चाचे मरेंगे, अन्न का दाना खाऊंगा, ये सब तेरी समस्या ही नहीं, ये सब बोतलें हैं बाहर पड़ी हुई है। सवाल ये है कि तेरे भीतर भाइयों से द्वेष है, है? तेरे भीतर राज्य की चाह है, तेरे भीतर इतनी चीजें भरी हुई है जिसका तुझे अंदाजा ही नहीं है। आपके भीतर भी इतनी चीजें भरी हुई है जिसका आपको अंदाजा ही नहीं है। फिर उटपटांग बातें करते हैं, लीवर की चर्चा नहीं करते, अपनी समस्या की चर्चा नहीं कर रहे हैं। बोतल हटा दो, दुनिया बदल दो, मुझे यहां ले चलो, मैं वहां जाऊंगा। जितना जाओगे उतना मरोगे, क्योंकि उतनी देर से लीवर का इलाज होगा। क्लियर है? समझ में आ रही है बात?
हाँ।
अब अर्जुन की समस्या यहां है और वो बहुत गहरी है।
जिसे कोई समझ ही नहीं रहा है। अर्जुन तो मूर्ख है ही है, लेकिन Gita समझाने वाले, Gita कहने वाले, Krishna को पढ़ने वाले समझ ही नहीं रहे हैं कि तुम जिसे परम ज्ञानी कह रहे हो, अगर उसे ऑब्जेक्शन है तो मामला गहरा हो गया और अति गहरा हो गया। यदि मैं कह रहा हूं आपसे कि आप जो कुछ भी कह रहे हैं, मान रहे हैं, सुना है, उस पर ऑब्जेक्शन है, आपको उसको सीरियसली लेना पड़ेगा। मेरी कोई किसी से ना जाति दुश्मनी है, ना मुझे किसी को नीचा दिखाना है, ना ऊंचा दिखाना है। जिसको उठना उठे, गिरना है गिरे, मुझे मतलब मनुष्य से है, मनुष्यता से है। तो आप समझो, बहस मत करो, समझो, ग्रास्प करो, समझो कि यहाँ पर लीवर खराब है और अर्जुन लीवर को छोड़कर यहाँ की बातें कर रहा है। Krishna कह रहे हैं कि तू कहीं पे भी जाएगा जाएगा यही लीवर लेके। आप भी गौर कर लो, भागते हो मन बदल जाता है, बल्कि जितना भागते हो मन और तेजी से पकड़ता है। समझ लेना, पत्नी खराब है, ये है, सब मान लिया, यहां पर है कि नहीं है वो चेक करो, यहां पर है तो खराब नहीं है, सिद्धांत समझ लेना, नहीं तो मरोगे। यहां पर भी है, झगड़ा भी करोगे, मन में नहीं है, फिर डाइवोर्स भी दे देते, बाद में पछताते, अरे यार अच्छी तो थी। होता है ना ऐसा, क्योंकि यहां पर है वो बुरा कैसे हो सकता है, आपके भीतर है। Krishna कह रहे कि मुझे ऑब्जेक्शन है, तू आज तो भाग जाएगा, कल का क्या? राज्य और द्वेष उससे थोड़ी मिट जाएगा, मिट जाएगा, मिट जाएगा। बड़े बड़े आ गए, बड़े बड़े चले गए, मैं नाम लेना नहीं चाहता, लेकिन फट से निकल जाता है कि हाँ ये मेरे मन में है। तो भाई पहले पता क्यों नहीं चला? चालीस चालीस साल हो जाते, पहले पता क्यों नहीं चला? वो नहीं निकलेगा। मैं नाम लेके किसी को डिस्टर्ब करना नहीं चाहता, छोड़ो आप, लेकिन ऐसे दसों उदाहरण हैं जिन्हें आप पूछते हो, भाग गए। भागोगे किस चीज से जो भीतर है? भाग के दिखा दो। भाग सकते हो? जितना भागते हो और गहरे में परेशानी बढ़ रही है, सबका ये हाल है। इसलिए मैं कह रहा हूं, भीतर से भागो मत, अपने भीतर को पहचानो और उसी पे लगो।
क्योंकि भीतर से भागोगे और कष्ट पाओगे, और कष्ट पाओगे, और कष्ट पाओगे, और भाग सकते नहीं। अभी कह दिया, हार गए, लूट गए, मर गए, भाग गए, फिर क्या होता है? छुटकारा हो जाता है। बताओ कोई। किसी चीज से, न व्यक्ति से, न पैसे से, न सोच से भीतर है तो भागना उससे छुटकारा दिलवाने वाला नहीं है। इसीलिए मैं कहता हूं कि मैं ये करूं, मैं वो करूं, उससे भीतर नहीं जाएगा, उसका पूरा विज्ञान अलग है। बात समझ में आ गई?
money ki smart psychology, money के सभी पहलुओं को समझाने वाली एक अद्भुत किताब, Deep Trivedi की money पर मोस्ट अवेटेड बुक, अब सभी प्रमुख बुक स्टोर्स और ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध है।
तो सही है कि गलत है? Krishna कह रहे कि तेरे भीतर देख, तू जहां भी जाएगा, जो भी करेगा, उससे तेरा भीतर और खराब होगा, लीवर और खराब होगा। इलाज तो लीवर का करना पड़ेगा जो आज खराब है, फिर बाकी सब बातें करेंगे। उसके पहले मुझे तेरी कोई भी बात मंजूर नहीं है। क्लियर? समझ में आ रही है ना बात? हाँ। जल्दीबाजी में डिसीजन लेके मरोगे, भीतर है तो है, और होता है, होता है ना। कोई कितना ही सता ले, लेकिन यदि पत्नी गहरे में घुस गई है तो आप दूर होने की कोशिश करना और परेशान हो जाते हो। होते हो? कई बार अनुभव करते हो ना, कई लोगों का अनुभव करते हो आप। आपको लगता है ये आदमी चला जाए अच्छा है, लेकिन भीतर होगा तो थोड़े दिनों बाद लगेगा नहीं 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 हटी हूं तो कोई इतनी खराबी नहीं थी यार उसमें, है ना, क्योंकि भीतर है वो। आप बाहर से तय करते, मोमेंट ही तय करते, आज का तय करते, उससे कुछ तय होने वाला नहीं है। जो भीतर है, गहरा है, उसको पहचानो। समस्या एक है, मैं जानता हूं कि मनुष्य अपना भीतर ही ढंग से नहीं पहचान पा रहा है आज की तारीख में, तो वो भी उसको तीन महीने बाद, छह महीने बाद, कई बार तीन साल बाद मालूम पड़ता है, अरे, अरे, ये तो भीतर है, मर गए। तो मैं चाहता हूं आप अपने को पहचानो, वो भी सिखाऊंगा कि हमारे भीतर एग्जैक्ट क्या है ये पता चल जाए तो आपने आधी जंग जीत ली। अभी भीतर क्या है ये पता नहीं है, बाहर से इन्फ्लुएंस्ड हैं, कुछ करते हैं कुछ नहीं करते हैं। लेकिन पूरी बात में जो Krishna कह रहे हैं अर्जुन से कि हे अर्जुन, तू ये चर्चा मत कर कि मुझे बोतल से दूर ले जाओ, बोतल मेरे सामने से हटा लो, बोतल की चर्चा खत्म हो गई। चालीस साल से तुमने युद्ध रूपी बोतल पी है, अब परेशान हो गया, लीवर बिगड़ गया तेरा, युद्ध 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 युद्ध, समझ सकता हूं, लेकिन इलाज तो लीवर का करना पड़ेगा। बोतल का कोई उसमें रोल नहीं है। तुमने ही शराब पी थी, चालीस साल पी ली, लीवर बिगड़ गया। अब उसका इलाज लीवर के ऑपरेशन से ही होगा। बोतल से दूर चला जाए, कोई ऐसी जगह चला जाए जहां दारू ही ना मिलती हो, उससे क्या होगा? उससे कुछ नहीं होगा। क्लियर? तो भागना मत। इस पूरी बात का सार जो Krishna कह रहे हैं कि आप जो हो, जो भीतर है, उससे तो मैं भागने नहीं दूंगा। मुझे ऑब्जेक्शन है, क्योंकि उससे भागने की कोशिश मौत की तरफ कदम है। और कितना ही मैं कह दूं मत भागो, हर कोई आइडिया लेके आ जाता है, ये कर लूं, कौन करेगा, कौन करेगा, कौन करेगा, उससे लीवर ठीक नहीं होगा, और बिगड़ेगा, और बिगड़ेगा, और बिगड़ेगा। और सबका लीवर इसीलिए खराब हो चुका है कि भाग रहा है, भाग रहा है, भाग रहा है, भाग रहा है। उसके बजाय लीवर का इलाज कर लेता तो लीवर स्वस्थ हो जाता। बात समझ में आई? इसीलिए कभी कोई कबीर, कभी कोई क्राइस्ट नहीं कहते कि माला जप लो ना, ये कर लो ना, वो कर लो, कुछ नहीं, लीवर खराब है, लीवर का इलाज कर लो, सब ठीक हो जाएगा। बोल।
हेलो सर। सर जैसे आपने लास्ट वर्कशॉप में कहा था कि या तो डर निकाल दे या फिर अ, वो तो वो क्या चीज़ थी जो या तो डर निकाल दे या जो मन में है वो निकाल दो। तो एक बार वो एक बार मेरे को थोड़ा सा confusion.
वो तो उस पर जब Gita पे आएंगे या जब उस पर आएंगे तब। अभी ये इलाज नहीं है कि भाग जाए। इलाज क्या है? लीवर ठीक कर ले। लीवर ठीक कर ले मतलब मन में द्वेष है, राज्य है, भय है, भाई है, शास्त्रों का प्रभाव है, जो कुछ भी तेरे भीतर है ना, जो कुछ भी भीतर है, शास्त्रों का प्रभाव नहीं, भीतर क्या है? राज्य, द्वेष, क्रोध, बरोबर है, ये सब कुछ भीतर है, डर भी है, सब कुछ है। वो निकले तब तो बात करें, वो है तो तू भाग नहीं सकता, है ना। जैसे कई लोग कहते हैं यार पत्नी बहुत परेशान करती, डाइवोर्स ले लूं। मैंने बोला अगर वो भीतर नहीं बैठी होती तो तू पूछने नहीं आता। समझ लेना बात को। आप पूछ रहे हो ना, मत करो। समझ में आ गई बात? क्लियर है? आप पूछ रहे हो मतलब कहीं ना कहीं अभी भीतर है। तो मैं ये कह रहा हूं इलाज ये है कि जितनी भीतर है उतना निकल जाने दो। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि और ज्यादा भीतर घुस जाए तो फिर सहन करो।
लेकिन भीतर है तो भागो मत। इस पूरे सूत्र का सार ये है जो मैंने बताया कि मुझे ऑब्जेक्शन है, चीज भीतर है, फिर भागने की बात मत करो। Clear? Day to day life में समझ में आ गया? भीतर है तो भागो मत, फंसोगे फंसोगे फंसोगे, क्योंकि भीतर होगी तो फिर क्या होगा? अरे यार इससे तो युद्ध कर लिया होता तो आएगा ना, अरे यार डाइवोर्स दे दिया लेकिन क्या बुरी थी यार, फिर छह महीने बाद एसएमएस करोगे, फिर व्हाट्सअप करोगे, क्या फायदा? यही सब होने वाला है जब तक भीतर है। क्लियर? भीतर से कैसे निकालना, भीतर को कैसे चेंज करना, भीतर को कैसे बनाना, ये अलग चीज है। अभी हम सिर्फ Krishna के ऑब्जेक्शन पे चर्चा कर रहे हैं, उसके आगे पीछे नहीं जाएंगे तो हम आगे बढ़ जाएंगे। ठीक है, क्लियर है ना? ठीक। अभी मैं इसी संदर्भ में आपको एक छोटा सा किस्सा सुनाता हूं, शायद बात आपके समझ में जल्दी आ जाएगी। एक महान सन्यासी थे और 12-15 शिष्य उनसे शिक्षित हो रहे थे, और वो कभी भी 15-20 रोज महीने भर में कुछ भी मन में आ जाता और इंस्ट्रक्शन दे देते, चेक करने के लिए कि किस पर क्या प्रभाव पड़ रहा है। तो एक दिन उन्होंने अपने शिष्यों को इंस्ट्रक्शन दी कि आज के बाद सब स्त्री से दूर रहेंगे अगले एक महीने तक। ठीक है भाई, गुरु आज्ञा हो गई, बात खत्म। और कुछ तो उत्साही थे, स्त्री को देखेंगे भी नहीं, सामने से निकल जाएगी तो गुरु की आज्ञा है, क्योंकि कोई भी बात कहो अलग-अलग प्रभाव पड़ता है ना। ठीक है। अब 3-4 दिन बाद ऐसा हुआ कि अचानक तेज बारिश हुई और वो लोग भिक्षा मांगने, लकड़ियां काटने, फल बीनने निकले सब जने एक साथ। अब नदी किनारे बेचारी एक स्त्री 30-32 वर्ष की फंसी हुई थी और काफी दुखी थी। तो अधिकांशों ने तो अनदेखा कर दिया, लेकिन एक शिष्य से नहीं रहा गया, वो उसके पास गया। बोले, क्या समस्या है? बोले, दिक्कत ये है कि मैं सुबह घर से निकली थी, रोज फल फूल बिनने निकलती हूँ, नदी पार कर लेती हूँ, अब बहाव इतना तेज है कि मैं उस पार जा नहीं पा रही हूँ और वहां मेरे दो बच्चे घर में अकेले हैं। और शिष्य को बड़ा दुख हुआ, अरे बाप रे बाप, तू तो बड़ी मुसीबत में है। बोले, एक काम कर, चल बैठ मेरे कंधे पे, मैं नदी पार करा देता हूं। उसने नदी पार करा ली, वापस आया। यहां तो बचे हुए सब शिष्य उसको ऐसे घूर रहे हैं कि पूछो मत, और सबको लगा चल आश्रम बताते हैं। आ गए आश्रम, वो बेचारा चुप, उसके समझ में ना आए, लेकिन उसे जो ठीक लगा उसने कर दिया। आश्रम आए, संध्या को सब जने मिले। गुरुजी ने पूछा कि कोई खास बात? रोज का नियम था कि भाई बाहर गए हो, कोई इंटरेस्टिंग बात, कोई रोचक बात, कोई सीखने लायक बात, कोई जानने लायक बात तो बता दो। तो थोड़ी देर तो कोई कुछ नहीं बोला, फिर एक बोला, गुरुजी इस दुष्ट ने आपकी आज्ञा का उल्लंघन किया है। गुरु बोले, अरे कैसे, क्या किया इसने? तो उसने पूरी बात बताई कि वो नदी के पार गया, स्त्री को छोड़ के आ गया, बोले कंधे पे बिठा के वो भी। तो गुरुजी ने उस शिष्य को बुलाया और बड़ी शाबाशी दी उसे और गले लगाया कि ये एकमात्र है जिसने मेरी इंस्ट्रक्शन का पालन किया। मैंने बोला था स्त्री से दूर रहना, यानी भीतर से, और क्योंकि इसके भीतर से स्त्री दूर हो गई इसलिए ये बड़ी आसानी से उसे नदी पार करवा पाया। तुम्हारे भीतर स्त्री थी, मन में पाप था, तुम नहीं करवा पाए, वो तो नदी पार करवा के उसे छोड़ के आ गया, तुम अभी तक कैरी करे हुए हो। समझ में आई बात? सो भीतर है वो समस्या है, और भीतर है तो है। फिर आप मैं देखूंगा नहीं, मैं करूंगा नहीं, उससे कुछ नहीं होगा, है ना। सारे खेल जब होने होंगे हो ही जाते हैं फिर। सब रोज पेपर उठा के देख लो, फिर कोई मतलब नहीं है। भीतर है तो है, उससे भागोगे और मजबूती से बीमारी पकड़ेगी, और भागोगे और मजबूती से पकड़ेगी। बात समझ में आ गई? भीतर नहीं है तो कोई समस्या ही नहीं है। तो Krishna कह रहे हैं कि युद्ध तेरे भीतर है, राज्य की चाह भीतर है, द्वेष भीतर है, डर भीतर है, सब कुछ भीतर है, वो तेरी समस्या है, और जब तक वो समस्या है तू युद्ध से भाग नहीं सकता। बरोबर?
इसीलिए मैं कहता हूं कि समस्या है तो उससे भागो मत, समझो, उस पर अटैक करो। Krishna यही कह रहे हैं कि समस्या है, समस्या पे अटैक कर, लीवर ठीक हो जाए फिर चर्चा करेंगे, तब तक तेरी कोई बात मुझे मान्य नहीं है।
money ki smart psychology, money के सभी पहलुओं को समझाने वाली एक अद्भुत किताब, Deep Trivedi की money पर मोस्ट अवेटेड बुक, अब सभी प्रमुख बुक स्टोर्स और ई कॉमर्स साइट्स पर उपलब्ध है।